पर कुछ इकनू जाज रहनदा है, कुछ पुल के चले जान दे हन, जदो बच्चा पड़ेगा, इंते हान वीच बैठेगा, ताव सदीव ले दे दिमाग वीच बैठ जावेगा, गुर्द का इतिहास की है, सम्में बेंती करांगा, बीप तजिंदर सिंग जी, आज दार जो इरजल्ट हैवे नोज कनगे, वाहिगुर्जी का खालसा, वाहिगुर्जी की इपते, क्या खूब थे वो, जो हमें अपनी पहचान दे गए, हमारी पहचान की खातिर, वो अपनी जान दे गए, आओ, माता गुजर कोर, बाबा फते सिंग, बाबा जोरावर सिंग, बाबा जुजार सिंग, बाबा अजीद सिंग, अते चमकोर दी समुझ शहीदान दी लफसानी शहादतनू, मुख रखदे होए, साहिबे कमाल गुरु गोबिन सिंग जीदी, फते परवान करो, गजवज के आखो जी वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फते बड़ा मन परसन हो दा है जिस विले संगत विच्चो बच्चेयां दी अवाज ज्यादा हों दी है एक टीच्चा है जो गुरु साहब दा कि अपना अपनी जड़ी पनीरी है न जी उन्हों साम लेए न ते ओ टीच्चा अपने आप भी पूरा हो जावेगा तो मुबारक दे पातर ने जड़े प्रभंदग खास करके कैप्टन तरसेम सिंग जी पैगरविंदर सिंग जी राजवीर सिंग जी अते होर भी सारे जिना ने इस पूरे प्रोग्राम दे वेचे इस पूरी प्रिख्या दे वेचे साथ दिता गुरु साहब दिया सिसा में ये तो गुरु साहब जी दा तरस या साथे थे ये साच जाने हो मैं ता ही समझ दा के गुरु साहब ने तरस किता या साथे थे कि सानू ए छोटे-छोटी सेवा जड़ी ये करन दा मोगा देता तो मैं एना दा बहुत तनवादी है तो जो बच्चे ने मेरे ख्याल चे सारे पहुच चुके ने सारे ही सोच रहे होने हैं कि कौन पहले नंबर ते या कौन तुझे नंबर ते या कौन तीज़े नंबर ते या पर बच्चे ओ इतने पहले तुझे तीज़े नंबर दे इतना गाली नहीं है जेस भी किसे बच्चे ने डेड़ सो या सो स्वाल दे विच्चों अपने इतिहास गुरु ग्रंसा है अपने जड़ी रहत मर्यादा ओदे विच्चों एक वी स्वाल दा जे अंसर सही दिता है न तो बच्चा उ माटा पूरा मबारक काटर है साच जाने ओऊ मुबारख दा पातर है चाहे किसे बच्चे ने एक वी स्वाल दा उत्तर सही दिता है उ भी मुबारक दा पातर है पर मैंज़़ अपने वाइप देना पेपर चैक कर रहे है जी ते मैंनू लगया के नैई इनने प्यारे प्यारे उत्तर लिखेया और इनने सोच समझ के मैं कहना कि असी ये ना देखे कुछ भी नहीं है तो असी मारा इननों मुख रख दे होए जिते तक भी होया निर्पक हो के पूरी जो पेपरां दी कि तीसी की अपना मार्किंग ओदे विच्छो गुरु साहब द कैप्टन साहब या होर भी जड़े प्रबंद किया किसे नों भी नहीं पता कि रिजल्ट की है एं माराज ने मैं ही सोच आजी कि माराज दी हुजूरी दे विच्छ ही जाके रिजल्ट खोलनांगा ता जो किसे नों किसे तरीके दा कोई तो असी रिजल्ट जड़ाया उना बच्चिया नहीं जिना ने बहुत ज़ादा थे कड़ी मैनत किती और वो इस जड़ा मुकाम तक पहुंचे आके उना नों असी पहला दुझा तीज़ा नंबर दे रहे हैं तो मैं रिजल्ट खोल ले आया जो ग्रुप एदे विच सब तो पहला तीसरे नंबर दे जो बच्चा आया है जिसनों थर्ड प्राइज मिलना है मैं बच्चा नों भी कहांगा ते प्रबंधका नों भी कहांगा कि जो इत्ते सनमान योग बंदे बैठे है ओ इना बच्चा नों सनमान कर ले अग्गे आजान होर भी अगर सनमान योग वीर कोई हैगे है पाईज साब जी तुसी ली आजो ता जो बच्चे नों था एक उच्चा जो है वो देखर वाला होना चाहिए था कि हर बच्चे नों जेकारे रही असी सनमान करना जेकारे रही जड़ाया ओ असी बुलावांगे तो पहली बच्ची ग्रुप ए दे विच्चों जिसने सो दे विच्चों 90 नमबर लेया ए है बच्ची तनमीद कोर्ड जाटरा सद पाल सिंग जिंदर मेलू आरस कुरा दी बच्ची है स्टेज दे पहुँच जाए फटा फट यहाँ जाटरा लेया इस बच्ची ने बहुत अच्छा पेकर किता सी और महसूस हो रहा कि वाक्यी एक गुरुसिक परवार फिजिज भी बच्ची ने पेकर किता है तो तनवाद दे पात्र इना दे जड़े माता पिता भी ने असी उना दा भी बहुत बहुत तन्वाद करते हैं आदे उमीद करते हैं कि कहां भी ये बच्ची इससे तरहीं चड़ती कलच रहेगी तो ग्रूप बी ग्रूप बी ओदे विच्चे तीजे नमबर ते आउन वाले बच्चे दा नाम है जिना ने डेड़ सो दे विच्चो एक सो बत्ती आंक प्रापत किते ने बच्चे दा नाम है पुश्विंदर कोर डाटर आफ निर्मल सिंग खोर तो इससे पेड़ दे वसनीग बच्ची पुश्विंदर कोर डाटर आफ निर्मल सिंग बच्ची स्टेज ते आजाए ते अपना सनवान जड़ाओ प्रापत करन तो ए बच्चे तुसी देख रहे हो कि किनी चर्दी कलावाले बच्चे या मुले सोने हां सारा अच्ची अपार तो ए ओर रूहा ने जिला ने और वले समय दे विच शिखी नू सामपनाया खुड़ अपा ग्रूप ए दे विच आजाए फिर दुज्जे नंबर दे ओर वाला बच्चा जिसने सो दे विच्चो चरणमे नंबर लेया 94 आउट अफ हंडर्ड बच्चे दा नाम है जी अकाश दीब सिंग सन अफ सुख्जिंदर सिंग खोड़ तो बले सानिहा अकाश दीब सिंग सन अफ सुख्जिंदर सिंग ए भी बच्चा पेंड़ खोड़ तो या मुबार्ख है इस पेंड़नों भी के इस पेड़ दे बच्चे इनने अच्छे जड़िया नंबर ले रहे या बोले सोलिहा हुनकाल करिये मुर्के गुरुप बी दी गुरुप बी दा दुझे नंबर दे और वाला बच्चा जिसने डेड़ सो दे विच्चों एक सो सैंती आंक प्रापत किते है ओ बच्चा उदा ना आया जित पाल सिंग सानाव राजिंदर सिंग ममका पेंटों बोले सोने हाँ ए बच्चे तो अटे सामने जो खड़े में एक कोंग दा पविखन है इससे तरीके ना लोहन असी जड़ा कोंग दा पविख जड़ा सेरजनाया ते होने गल करिए पहले नंबर ते और वाले बच्चे आदी पहले नंबर ते और वाले बच्चे जो ग्रुप ए दे विच्चे एक बच्ची है जिसने सो दे विच्चों 96 अंक प्रापत किते है बच्ची दा ना आया खुश्प्रीत कोर डाटर राफ राजिंदर सिंग ममकातो तुसी देखो जो बी ग्रुप दे विच्चे दुझे नंबर ते जित पाल सिंग बच्चा आया सी ए उसे दी पहने या खुश्प्रीत कोर दोवे बच्चे एक को परिवार दे किन्नी वड़ी दे रहा गुरु साब दी इस परिवार दे उते किन्नी वड़ी बाक्षिया वाई गुरु चर्दी कलाच रखे बोले सो निहा एक कोंदा पविखने जी ओ बच्ची दे अख्चा दे विच अथरू जड़े ने ओ ए दसरे ने कि इस बच्ची ने कितने दिल दे नाल कितनी संजीदगी दे नाल मेर्थ करके इस पेपर नो दिता सी और इस बच्ची ओरे ना बच्चे जड़े इनाम ले रहे ना दे विच्चों आज सानु साहब जा दे जड़े या बीबी शर्न को और ते और सारे समूश ही दानिया रूहा नजर आ रहे ने अज़ बच्ची दे अखा चो अत्रू देखे मेरा आप दा भी दिल जड़ाया पार आया वा तो एन ऐसा डाप विख ते हून गल करिए ग्रुप बी दी ग्रुप बी दे विच्च पहले नमबर दे आउन वाली भी बच्ची है उसने डेड़ सो दे विच्चों एक सो उन्ताली नमबर लेके पहला स्थान प्रापत किता बच्ची दा नाओ है जी समाइल जीत कोर डाटर आफ सुखबिंदर सिंग पिंट कद्याल साथ स्रिया काल देखो एन बच्चेयां दी महनत नो तुसी छोटी महनत ना समझ लेना एन बच्चेयां दी जितने महनत या मेरे ख्यार चे ओस तो भी वद एन दे परवार वाले यांदी महनत या न दे माता पिता दी महनत या तो तन वा हाथ दे पातर ने उना दे माता पिता भी बोले सोने हाँ बोले सोनी हाँ एक बच्चा है प्रभ जोट सिंग जिसने आज स्वेरे कविता पढ़ी सीगी गुर्द्वारा साथ विखे ही उस बच्चे दा भी सन्मान किता जा रहा है बच्चा प्रभ जोट सिंग स्टेज दे आ जाए ता जो उस बच्चे दा भी जड़ा है सन्मान किता जावे बच्चा प्रभ जोट सिंग बोले सोनी हाँ तो तुसी वेख्या एक कोउंग दा पविक ए जड़े बच्चे ने है यह जड़े बच्चे ने आउन वाली जड़ी सड़ी कोउंग दी बाग दोर संपना लेने और एक बच्ची हो रहे है पिंड पले सर्थों बच्ची सिमरन जीद को और जड़ी की गुरुमखी दिया कलासा लगाउंदी है उस बच्ची नों भी बेटती है कि उस स्टेज दे आ जावे सिमरन जोट कोर डाटर आफ गारा सिंग जी बच्ची स्टेज पे आ जावे उना ता भी सर्मान किता जावेगा तो ए बच्चे जड़े कोउंग दा तो विखन है तुसी वेख रहे हो चर्दी कला दे विच रहे ने ना दे प्रिवार तो समाज नों भी हुण चाहिदा है कि इना बच्चे आ दी तरहां अपने बच्चे नों सा डिसारी जड़ी कोम या बच्ची दा सनमान कर रहे है जी ए गुर्मकी दिया कलासा लगाउंदे सन बोले सोनिहा तो ए सिगा जड़ातार में प्रिख्या दा नतीज्जा जो गुरु मारा दी हजूरी दे विच निर्पाख हो के कटे आ गया तो ए बच्चे जड़े या मुबारक दे हगदार ना दे माता पिता भी मुबारक दे हगदार ने ते होड़ एक गल हो गासी जवे की पाईसाब ने भी कहा सी कि पंजाबी पाशा नो जड़ा है जम्मू किश्मीर दी राजसी पाशा दे मिच्चो बार कटिया गया सी इस बड़ा मंद पागा सी सिख कोंग दे लई जड़की पंजाबी पाशा जड़की पंजाबी पाशा है जड़की गुर्मुकी जड़की लिपी है उनी एकको एक नौर्थ रीजन दी एकको एक पाशा है जड़की सरकारां दे जड़की कन्ना वे चौसी गलकार देए ये ओ पाशा है जड़ी प्रकर्ट पाशा दे विच्चो निकली सी आज तो पांच हजार साल बलकि पच्वनजा सो साल पाइलना दे निकली होई ए पाशा जड़ी की प्रकर्ट पाशा जो निकली सी एदे सबूत भी होड मिल चुके नै ए पाशा ओ पाशा है जड़ी संस्कृ अपनी लिपी नहीं है जड़ी पाशा या पंजाबी यह दिगुर्म की लिपी है गिया इनाने ओना पाशावानू राजजी पाशावा बना दिता जना दि अपनी कोई लिपी नहीं है जवे कि अपनी लिपी नहीं है उर्दु जड़िया फार्सी दे विच लिखी जांदी है इस तो बाद हिंदी दी गल कर दिया जी हिंदी नुँ असी इत्थी दी राजसी पाशाय बना आता जमू किश्मीर दी जड़ि कि हिंदी अल्रडी जड़िया ओ देज दी राजसी पाशाय न्याशनल लेगुज कहीं दे इंगनों मगर तपयानू दस दिए ए ओ लिपी है जिदि ए ओ पाशा जड़ी हिंदी जिन्हों ए नेशनल लेंगवज कह दिया जिदि आप दी अपनी लिपी नहीं है ते साथी कुर्म की लिपी पंजाबी पाशा जड़ी है ए हिंदी तो कही सो नहीं कही हजार साल पुरानी है ते ए पाशा उन्नी सो संताली तो पहला भी जम्मू किश्मीर दी राज़ी पाशा सी गी इवन की शेरे पंजाब महाराजा रंजीर सिंग ते समय लिटरेसी रेट जड़ा 99.9% सी क्रीब क्रीब 100% लोकी जड़े या ओपड़े लिखे हुंदे सी पर अफसोस उस पाशा नूं जड़ी की पंजाब दी अपनी मा बोली पाशाया उनू एनाने नखेद दिताया पर एक गाल तानू दस दिये एता सा नू पहला भी पदा सी की एनाने साटे ना लहे कुछ करनाया पर हुर तानु दास्ति ये जड़ी एता अर्मक प्रिख्यावी एदा ही एक आंश सिगा के असी अपनी पाशानू अपने हथा दे विच लैके अपने करा दे विच अपने बच्चे आदे नाल हमेशा पंजाबी पाशा दे विच गल करिये पंजाबी पड़ाईए सानू नहीं लोड़े ना सरकारां दिया राजसी पाशा बनन दी मज़ा ता ता है मज़ा ता है के सरकार आके सानू कवे के जी अहूं असी ताड़ी पाशानू आप ही राजसी पाशा पनावाँगे क्योंके ये तो सारे लोग किये थे पंजाबी इन है पंजाब पांचTrया वा दी तर्थी पंच दर्या पहला दर्या जेलम जेलम तो लाहके 16 तकदा जड़ावी इंपा या इस सारा पंजाब या एदे विच रेनवाला किशमीरी एदे विच रैन वाला डोगरा एदे विच रैन वाला सिख एदे विच रैन वाला हिंदू मुसलमान इसाई, जैनी, बोधी इस सारे दे सारे पंजाबी यह साड़ा इतहास को कहिंडा वा ए अज पंजाब नो बेशक पुझे विच बंद करन दी कोशिश कर रहे है पर पंजाब पंच दर्यावादी तरती है और ओजे लम तो शुरू हो के सुतलज तक जांदी है तो असी इना सरकारां बे पिछे पजण तो चंगाया कैसी अपना ट्रेडिशन, अपना कल्चर, अपना विर्सा साड़ा विर्सा, साड़ा परिवार किया, ए जड़िया शहीदिया, लासानी शहादता ही साड़ा विर्साया, एही साड़ा परिवार है, एही साड़े प्रा, एही साड़े माता एही साड़े पिता, एही साड़े दादे दादिया है तो साहिदे कमाल गुरु गोविन सिंग जी दे जड़े बच्चे माता जी अते समूश हीदा दे लासाने शाह अददनू समर्पत ए प्रिख्या जो असी करवाई सी ते उमीद कर दे हां कि असी यदे ते खरे उत्रे हुआंगे तो असी इनना कु जड़ा उपराला जरूर करिये के अगहां भी जड़े अपने होर इलाके जड़े रह गया उना दे विजवी इस तरन ये प्रिख्या करवाके ते होर बदू बच्चेया नू जड़ा इतिहास तो जानू करवाईए इन्ये ही बेंतिया संगत जी परवान करनिया जी फईया पुला चुका दी खिमा जी वाहि गुरू जी का खालसा वाहि गुरू जी की फते वाहि गुरू जी का खालसा वाहि गुरू जी की फते एस अन्वीर्त जिंदर सिंग जी जिना ने इस तार्मिक प्रिख्या विच जो टेक्निकल एफ़ट्स जो सारा नहां ने, पेपर नहां ने पाया त्यार किता, syllabus त्यार किता बहुत ही संजोग दिता जो इना दा विशेष सन्मान बबा, गुर्त एक भादर सेग अवा सजाएटी वो इना दा विशेष सन्मान किता जावेगा बोले सोने हाँ सो भीर जी ता बहुत बहुत तन्वाद क्योंकि जिद्वी इनान अकुले जाहिए सी अग्य होके बच चरके सेवा करंदे तत पर रंदे हन सो बहुत बहुत तन्वाद